मैं कल तक कॉंग्रेस के साथ था आज मैं देश के साथ हूं और देश मोधी के साथ है फहराने का काम लहराने का काम आज देश के यशस्वी प्रधानमंतरी नरेंद मोधी जी कर रहे हैं और अब मैं मोधी के साथ हूं लेकिन फिलहाल मेरा जो फोकस है मेरा जो धे है मेरा जो स्वीकार किया कि मेरे भावना को स्वीकार किया भगवान के होने वाले अवतार कर्ण कि भगवान के षिकल की धाम का शिलन्यास किया कि बस ऐस में प्रधान मंति नरिंद मोदी का रिनी हो गया भाजपा किसी Πाथ या कॉंग्रेस का नहीं है, सवाल देश का है और मैं कल तक कॉंग्रेस के साथ था आज मैं देश के साथ हूँ और देश मोधी के साथ है इसलिए कल तक क्या हुआ मैं इस पे ज़्यादा बाद नहीं करना चाहता मैं ऐसा मानता हूँ कि भारती है संस्कृती और सब्वता और भारत का द्वज पूरी दुनिया में फहराने का काम लहराने का काम आज देश के यशश्वी पधानमंत्री नरेंद मोधी जी कर रहे है और अब मैं मोधी के साथ हूँ लोग आपको इसमें ये रेजे भी देख रहे हैं कि आप भाजपा जोइन करेंगे कल क्या होगा मुझे नहीं पता राजनीती संभावनाओं का खेल है लेकिन फिलहाल मेरा जो फोकस है मेरा जो धे है मेरा जो ध्यान है वो शिरकल की धाम के भब और दिव मंदिर बनाने की तरफ है क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ राजनीती बहुत छोटी है राष्ट बड़ा है सनातन की पुनरिस्थापना का समय है ये भगवान राम के मंदिर की प्रान पतिष्ठा होना और शिकल की धाम की आधार शिला रखा जाना शिकल की धाम का शिला न्यास होना ये सनातन के गौरव का विशय है भारत के लिए गौरव का विशय है और हमारे सब के लिए गौरव का विशय है इसलिए मैं इन गौरवानवित पनों को खोनाने चाहता है मेरा क्या होगा मैं कहां जाओंगा मैं किस पद्ध पर आउंगा मेरा सम्मान होगा मेरा अपमान होगा मैं अब इन चीजों के जमेले में पढ़ना ने मुझे परमात्मा की कृपा से वो दिन देखने को मिला है जिसके लिए मैं आठारा वर्षों से तपस्या कर रहा था भारत के यशश्वी प्रधान मंत्री ने मेरे आग्रह को स्विकार किया मेरे भावना को स्विकार किया भगवान के होने वाले अवतार श्री कल की भगवान के श्री कल की धाम का शिला न्यास किया बस मैं प्रधान मंत्री नरिंद मोधी का रेणी हो गया और मैं उनका अभा करना चाहता हूं